तो होली का खुमार चारों तरफ देखने को मिल रहा है और बच्चे खास करके काफी ज्यादा एंजॉय भी कर रहे हैं। तमाम जानकारी के साथ हमारे संवाददाता कामरान भी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। कामरान, लगभग दो सालों का इंतजार सभी को करना पड़ा ताकि इस तरह की हम रौनक देख पाए, और वाकई देखिए कल से आज तक हम देख रहे हैं जो रौनक एक बार फिर से नजर आ रही है वो दो साल पहले का वक्त वापस आ गया है और यही वजह है कि सभी होली के रंग में रंगे हुए नजर आ रहे हैं।
प्रीति, देखिए, सबसे पहले तो आपको और हमारे तमाम दर्शकों को होली की ढेरों शुभकामनाएं। और जैसा कि हम तस्वीरों में दिखा रहे हैं कि लगातार जो है वो होली के रंग में राजधानी Ranchi रंगी हुई है, पूरा झारखंड रंगा हुआ है। लेकिन एक अब ऐसे शख्स हैं जिनके पूरे दल की अगर हम कहें तो होली फीकी नज़र आ रही है। हमारे, हम अभी RIMS के पेइंग वार्ड के समक्ष मौजूद हैं, जहां पर हाथों में गुलदस्ता है, लोगों के हाथों में रंग अबीर हैं, लेकिन ये होली नहीं खेल रहे हैं क्योंकि ये राजद नेता, राजद कार्यकर्ता और राजद समर्थक हैं। लालू प्रसाद यादव RIMS में इलाजरत हैं। डोरंडा मामले में सज़ा सुनाए जाने के बाद उनकी तबीयत खराब हुई थी, जिसके बाद वो RIMS में इलाज कर रहे हैं, इलाजरत इलाज करा रहे हैं। इसीलिए राजद नेता और कार्यकर्ताओं में कहीं ना कहीं उदासी है और उनकी होली फीकी नजर आ रही है। कमलेश जी, क्या कहना चाहेंगे? आप लोग यहाँ पर पहुंचे हैं, रंग गुलाल तो हाथ में है लेकिन चेहरे में उदासी।
देखिए, सबसे पहले तो गरीबों के मसीहा लालू प्रसाद यादव यादव जी इलाजरत हैं और हम लोग को परम गार्जियन हैं और Ranchi में रहते रहने के कारण और प्रदेश में रहने के कारण हम लोग को पार्टी कार्यालय में बना मनाया नहीं गया इस बार होली और ना ही हम लोग मना रहे हैं, लेकिन आशीर्वाद लेने हम लोग आए हैं, लेकिन हम लोग से मुलाकात नहीं हुई है।
मुलाकात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और शाहपुर से देखिए, बिहार से भी हाथों में गुलदस्ता लेकर, रंग अबीर लेकर शाहपुर से चलकर आए हुए हैं, उनसे बात करते हैं। सर, आप यहाँ पे पहुंचे थे लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए, आज होली का दिन है, क्या कहना चाहेंगे, किस तरीके से देखते हैं?
मैं कहना ये चाहूँगा कि लालू प्रसाद एक व्यक्ति नहीं है, ये एक समाज के पुरोधा हैं, जो समतामूलक समाज है उसके पुरोधा हैं।
हम्म
व्यक्ति एवं समाज के उत्थान एवं पतन के लिए उत्तरदायी शक्तियों का आकलन करना, उसको विश्लेषण करना में इन बहुत सक्षम है ये,
हम्म
और उन्हीं कारणों से आज ये दंडित हैं, इसीलिए वो दंडित हैं और इसीलिए जेल में है।
हम्म
हम आए थे कि सोचे थे कि मिल लेंगे, मिल जाएंगे, लेकिन नहीं मिल पा रहे तो हम लोगों को इसमें बहुत दुख है।
हम्म हम्म
जानते हैं कि क्यों जो अच्छा काम कर रहा है, जो गरीबों के लिए काम कर रहा है, उसको ही दबाया जा रहा है, उसे ही नहीं कुछ तो
तो होली आप, आप लोगों की फीकी है।
अब होली कौन सी मनाएगा कौन? होली का क्या अर्थ होता है?
हम्म हम्म हम्म
जब हमारे नेता ही यहाँ नहीं है तो होली क्या, हम तो बिहार से आए थे, हमारे घर में भी कोई नहीं मना रहा होगा।
हम्म
हम लोग तो यहाँ से आए थे कि हो सकता है कि दर्शन हो जाए, उनके दिखाई भी पड़ जाए। शनिवार है, आम दिन है, चाहे नाम आम लोगों को भी छुट्टी मिलती है इस दिन में।
हम्म हम्म
ठीक है, इतने बड़े नेता को जो पूरे समाज के लिए काम कर, किया है, कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं, आज भी आप पूरे भारत में देखिए इनके समान कोई दूसरा कौन है।
ठीक है, तो कहीं ना कहीं उदासी साफ तौर पर। प्रीति, आप देखिए, होली के हर रंग हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं।
प्रसाद यादव जिनको लेकर जो उनके समर्थक हैं वो चिंतित है और यही वजह है कि उनकी होली थोड़ी सी जरूर फीकी नजर आ रही है। कामरान, आप हमारे साथ जुड़े, आपका शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो बात कर लेते हैं अब जमशेदपुर की। जमशेदपुर शहर के लोग।